नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee के अन्याय, अत्याचार और वे जो खूनी खेल बंगाल के अंदर हो रहा है, उसके खिलाफ प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह ने एक ऐसी स्ट्रेटजी बनाई है, कुछ ऐसी जानकारियां हमारे पास है जिसे सुनकर आप भी दंग रह जाएंगे। mamata banerjee को घेरने के लिए भारतीय जनता पार्टी ने क्या उपाय निकाला है और किस तरीके से mamata banerjee के सारे प्लान के ऊपर, इसको कह सकते हैं, पानी फेरने के लिए बीजेपी आगे क्या करने वाली है, उसकी पूरी डिटेल मैं आपको दूंगा। लेकिन इस वक्त एक और जो बड़ी खबर जो बंगाल से अफवाह के रूप में निकली थी कि 30-35 बीजेपी के एमएलए वो बीजेपी छोड़ के TMC में जाने वाले हैं, उसका भी इलाज निकाल लिया गया है। मुकुल रॉय जो बीजेपी के एक बड़े लीडर हैं, कुछ दिन पहले तक वो ममता के बिल्कुल दाहिने हाथ हुआ करते थे, उनसे अभी बीच में Abhiskek Banerjee की जो मुलाकात हुई थी और जो अफवाह का बाजार गर्म हुआ था, उस पे भी एक नई खबर आई है कि बंगाल के अंदर जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी होती है सरकार की असेंबली की, उसमें मुकुल रॉय को बीजेपी उसका चेयरमैन बनाने जा रही है। अब इसकी भी डिटेल मैं आपके आगे दूंगा, लेकिन पहले समझते ये हैं कि भारतीय जनता पार्टी ने mamata banerjee के खिलाफ कौन सा प्लान बनाया है। सबसे बड़ी बात यह है कि केंद्र में जो लीडर्स हैं, चाहे वो मोदी हो, चाहे वो अमित शाह हो, चाहे वो नड्डा हो, चाहे कोई भी हो, उनको ये बात समझ में आ गई कि चुनाव के बाद जिस हिसाब से बीजेपी के कार्यकर्ताओं को टारगेट किया गया, जिस हिसाब से वहां हिंसा हुई, लोगों के साथ जो जिसको कह सकते हैं अन्याय हुआ, उससे कार्यकर्ता तो नाराज हैं ही, बंगाल के अंदर भी चिंता बढ़ गई है कि mamata banerjee ये खुलेआम इस तरह का काम कैसे अलाउ कर रही है। अब दो बातें हैं यहां पे। एक, mamata banerjee अपने आप को मोदी के खिलाफ 2024 में खड़ा करना चाह रही है। ट्विटर पे ट्रेंड कराया जा रहा है, सोशल मीडिया में यह बताया जा रहा है कि इस बार बंगाल की बेटी बनेगी प्रधानमंत्री, बांग्ला प्राइम मिनिस्टर, बंगाली प्राइम मिनिस्टर, इस तरह के ट्वीट्स जो है, इस तरह का ट्रेंडिंग आप देखते होंगे सोशल मीडिया के अंदर। और mamata banerjee ये साबित करना चाह रही है अपने क्रियाकलापों से कि वो अकेली है जो बीजेपी से दो-दो हाथ कर सकती है, और इसके लिए बीजेपी के कार्यकर्ताओं की हत्या करवानी पड़े, बीजेपी के कार्यकर्ताओं के घर से बहु बेटियों को उठा करके उसकी इज्जत जो है लूट ली जाए, लोगों को वहां से भगा दिया जाए, वो कुछ भी करने को तैयार है। लेकिन वो बस यही चाहती है कि किसी भी तरीके से एक साल के अंदर mamata banerjee पूरे देश में इस तरह से उभरे कि ये अकेली लीडर है हिंदुस्तान के अंदर में जो मोदी से टक्कर ले सकती है। तो एक बीजेपी के लिए दो दो मुद्दे सामने हैं। एक, किस तरीके से आप बंगाल के अंदर अपने कार्यकर्ताओं, अपने समर्थक, अपने वोटर्स का विश्वास आप जीतें, किस हिसाब से वहां पे mamata banerjee को बंगाल के अंदर काउंटर किया जाए, और दूसरी स्ट्रेटजी ये है कि किस हिसाब से आप नेशनल लेवल पे mamata banerjee जो पैर पसारने की कोशिश कर रही है, एक जो वायरस फैला रही है, क्योंकि mamata banerjee जो काम कर रही है वही काम फिर राहुल गांधी भी करेंगे, वही काम केजरीवाल भी करेंगे, वही काम अखिलेश यादव भी करेंगे। जहां जहां बीजेपी हारेगी वहां वहां बीजेपी कार्यकर्ताओं और हिंदुओं के ऊपर अत्याचार होगा। ये एक ट्रेंड बन जाएगा। और इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने सीधे सीधे एक स्ट्रेटजी बनाई है। चार लोगों को जिम्मेदारी दी है। चार लोगों में से दिलीप घोष हैं, शुभेंदु अधिकारी हैं, कैलाश विजयवर्गीय हैं, भूपेंद्र यादव हैं। और इन लोगों को बंगाल की हर खबर, हर इंसिडेंट, हर चीजों को लेकर के बाकायदा केंद्र में उनको रिपोर्ट करना हो रहा है। और जो आगे जो स्ट्रेटजी बनाई जा रही है वो ये है कि बंगाल के अंदर अगले कुछ दिनों के बाद से प्रोटेस्ट शुरू हो जाएंगे। लोग सड़कों पे उतर के सरकार के विरोध में अपनी लड़ाई शुरू करेंगे और वो घर घर जाकर के, जिस तरीके से आप देखिए वहां पे तो गांव के गांव खाली कर दिए गए हैं। अब पता चल रहा है, आज खबर आई है कि कंप्लेन किया गया है। हमने चार दिन पहले बताया था, क्योंकि हम लोगों को कुछ लोगों ने फोन करके इस बात को बताया कि यास तूफान के अंदर जब लोगों के घर के छत खत्म हो गए, सब कुछ चौपट हो गया और सरकार की तरफ से जो अनाज की मदद आ रही थी पीडीएस के जरिए, तो उसमें लोगों की निशानदेही कर दी जा रही थी कि ये बीजेपी का समर्थक है, इसे अनाज नहीं मिलेगा। इस तरह के कई सारे केसेस सामने आ गए हैं। साथ ही साथ अब यह कहा जा रहा है कि जो लोग अपने घर गांव को छोड़कर दूसरे राज्य में भाग गए थे, उन्हें फोन करके एक तो कहा जा रहा था कि अपनी बहू बेटियों को भेज दो हमारे पास, उसके बाद वापस आओगे। अब नई कहानी आ रही है सामने। अब बताया यह जा रहा है कि भाई उनसे कहा जा रहा है कि तुम अगर वापस आना चाहते हो तो फला फला तुम्हारा फी है, इतना हर्जाना दो, इतने रुपए दो, तब फिर वापस आना। पुलिस, प्रशासन, सरकार सब गूंगी बहरी हो चुकी है बंगाल के अंदर में। अब इसको कंटेन कैसे किया जाए, तो इसके लिए जो चार लोगों की जिम्मेदारी दी गई है, ये लोग बंगाल में घूम घूम कर जान हथेली पे लेकर ये आगे स्ट्रेटजी बनाने वाले हैं और ये सड़क पे उतर के अब इसका विरोध करने का प्लान हो रहा है। लेकिन उससे सिर्फ काम नहीं बनने वाला है।
सरकार की तरफ से दूसरा प्लान जो दिल्ली में बनाया जा रहा है कि किसी भी तरीके से सुप्रीम कोर्ट के जरिए इस तरह का कोई बयान, इस तरह के कोई आदेश सुप्रीम कोर्ट से निकले जिसमें mamata banerjee के नकेल कसा जा सके, और ये सारी चीजें एक साथ हो रही हैं। तीसरा जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो ये है कि जो मोदी को चैलेंज देने वाली जो बात है, पूरे देश में जिस तरह से प्रचार प्रसार किया जा रहा है mamata banerjee को लेकर के, तो उसके लिए बीजेपी ने एक अजीबोगरीब स्ट्रेटजी बनाई है। अभी तो कोरोना का पीरियड है, इसलिए ऑनलाइन ही इस तरह से गोष्ठी की जा रही है, अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग राज्यों के कार्यकर्ताओं, लीडर्स के साथ उनकी बातचीत हो रही है। क्या-क्या बंगाल में घट रहा है, किस तरीके से वहां पे प्रताड़ित किया जा रहा है, किस तरीके से कार्यकर्ताओं के साथ अन्याय हो रहा है, किस तरह से बहू बेटियों की इज्जत लूटी जा रही है, वो सारी कहानियां देश के कोने-कोने में भारतीय जनता पार्टी के जितने लीडर्स हैं, कार्यकर्ता हैं, उन तक पहुंचाने का काम ऑलरेडी शुरू हो गया है। कुछ डिटेल्स हमारे पास हैं, उसको जरा सा आप सुनिए कि वर्चुअल मीटिंग तेरह राज्यों में इस तरह से हो चुकी हैं। तेरह राज्यों में जो जिस तरह की मीटिंग की बात मैं कह रहा हूं वो तेरह राज्यों में हो चुकी हैं। दिलीप घोष ने उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, अंडमान निकोबार के कार्यकर्ताओं और लीडर से बात की। शुभेंदु अधिकारी गुजरात और मेघालय के लोगों से इन लोगों ने बातचीत की है। ये कस-, ये सारा डिटेल है कि किस किस लोगों ने कहां कहां किससे बात की। कैलाश विजयवर्गीय ने उत्तराखंड के कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर वो सारी घटनाएं, वो कहां क्या हो रहा है बंगाल के अंदर, ये जन जन तक भारतीय जनता पार्टी पूरे देश में लेकर के जाएगी। और mamata banerjee के जो खूनी खेल, जो, जो खेला होबे, वो जो कह रही थी उसके बारे में बताया जा रहा है। और जो डिटेल्स हैं वो इतने शर्मनाक, इतने घिनौने हैं कि जिसे आप ओपनली बता भी नहीं सकते। ये इस तरह का कांड हो रहा है। और एक और इंपॉर्टेंट जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से किया जा रहा है कि अब तक जिस हिसाब से मीडिया बंगाल की स्टोरी को इन लोगों ने बिल्कुल छोड़ दिया है, वो मीडिया का मैनेजमेंट भी अब किया जाएगा। ये कोरोना जैसे ही खत्म होगा, टेलीविजन चैनलों को ये बाध्य किया जाएगा, वहां पे इतना हंगामा किया जाएगा, वहां पे इतना ज्यादा विरोध प्रदर्शन किया जाएगा कि मजबूर हो जाएंगे टेलीविजन चैनल mamata banerjee के क्रूर चेहरे को पूरी देश को बताने में। जब एक एक महिलाएं जिनके साथ अत्याचार हुआ है, बलात्कार हुआ है, वो टेलीविजन पे आकर के वो सारी चीजें बताएंगी, देश जानेगा, दुनिया भी जानेगा कि बंगाल में ये गंगा जमनी तहजीब के नाम पे, सेकुलरिज्म के नाम पे, ये फासिज्म से लड़ने के नाम पे, ये डेमोक्रेसी को बचाने के नाम पे कैसा नंगा नाच हुआ है, ये दुनिया को बताना जरूरी है। और इसी स्ट्रेटजी पे भारतीय जनता पार्टी काम कर रही है। मतलब तीन तीन लेवल पे काम हो रहा है। एक, बंगाल के अंदर mamata banerjee को कैसे घेरा जाए, वो एक तैयारी हो रही है। दूसरा, बंगाल के अंदर जो अत्याचार हुए हैं उसको जन जन तक पूरे देश में किस तरीके से पहुंचाना है, उस पे ऑलरेडी काम शुरू हो गया है। और तीसरा जो लीगल ऑप्शन है, जैसे कि अभी जो अगले दो तीन दिनों में जो खबरें आ रही है कि ये जो अल्पन बंदोपाध्याय है इसके ऊपर एक्शन लिया जाएगा, और उसके बाद ये जो तमाम जो नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन है और जो वुमेन कमीशन है, इन लोगों की जो रिपोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट में जमा होने के बाद इसे पब्लिक किया जाएगा। एक पब्लिक डिबेट पूरे देश में शुरू किया जाएगा कि किस हिसाब से mamata banerjee ने चुनाव जीतने के बाद इस जीत के दंभ में, सत्ता के अहंकार में इन्होंने इंसान को इंसान नहीं समझा, अपने दायित्व को नहीं निभाया। वो मुख्यमंत्री तो हैं, लेकिन वो मुख्यमंत्री चंद मुट्ठी भर लोगों के लिए हैं, जो लोग, जिन लोगों ने इनका विरोध किया, जिन लोगों ने इन्हें वोट नहीं दिया, उसे वो दुश्मन समझ रही है। इस तरह का पूरा स्ट्रेटजी बनाया गया है। लेकिन एक और खबर जिसको लेकर के Trinamool Congress की परेशानियां बढ़ गई है, क्योंकि बहुत सारी लॉबिंग, बहुत सारे अफवाह उड़ाए जा रहे थे कि mamata banerjee के पास वापस मुकुल रॉय लौटने वाले हैं। लेकिन अब मालूम चल रहा है कि जो पब्लिक अकाउंट कमेटी होती है, एक असेंबली की संसद में भी होता है, तो ये अक्सर अपोजिशन लीडर को दिया जाता है, जो अपोजिशन पार्टी होती है उसको वो दिया जाता है। शुभेंदु अधिकारी को तो लीडर ऑफ अपोजिशन बना ही दिया गया है। तो ये सबसे अहम पद होता है जब पब्लिक अकाउंट कमेटी का कोई चेयरमैन होता है, उसका काम यही होता है कि सरकार के द्वारा जो खर्च की गई जो पैसे होते हैं उसका पूरा डिटेल, पूरा हिसाब किताब रखना। और ये एक बहुत ही अहम पद है जिसे मुकुल रॉय को देने का फैसला भारतीय जनता पार्टी ने किया है। प्रधानमंत्री दो बार बात कर चुके हैं, अमित शाह की भी बात हो चुकी है। तो ये जो एक्सोडस की खबर थी उस पे तो विराम लग गया है, लेकिन अब बारी भारतीय जनता पार्टी की है कि आपने जो योजनाएं बनाई वो कैसे जमीन पे उतरे, कैसे आप बंगाल के अंदर mamata banerjee को घेरते हैं, देश में आप किस तरीके से घेरते हैं और किस तरीके से लीगल रास्ता जो है वो बंगाल में शांति लाने के लिए काम में आता है। सुप्रीम कोर्ट क्या करती है इस पे भी सारी देश की नजर है। और इस बीच सौ एकेडमिशियंस देश के, उन्होंने फिर से एक पत्र लिखा है, ये मांग कर रहे हैं कि वहां पे जांच हो, वहां पे जो ह्यूमन राइट्स है लोगों के उसकी बहाली हो जाए। पूरे देश की नजर बंगाल के ऊपर है और उससे ज्यादा मोदी सरकार के ऊपर है कि इतना सब कुछ होने के बाद वहां जो स्टेट स्पॉन्सर्ड जेनोसाइड चल रहा है उसके बावजूद मोदी सरकार क्या एक्शन लेती है, इसकी, इस पे पूरे देश की निगाह बनी हुई है। हम भी बंगाल की खबरों को फॉलो कर रहे हैं। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।